आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के योग के उदाहरण। ज्ञात कीजिए ऋण तेरह बटे सोलह धन ऋण नौ बटे बारह। इस उदाहरण में हमें दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का योग ज्ञात करना है। यहाँ हम देखते हैं कि दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान नहीं है, इसलिए आइए इसे बराबर करें। यहाँ 16 और 12 का लस है 48, इसलिए हम दोनों परिमेय संख्याओं का हर 48 करेंगे। अगर हम ऋण तेरह बटे सोलह के अंश और हर दोनों को तीन से गुणा करें तो हमें परिमेय संख्या ऋण उनतालीस बटे अड़तालीस प्राप्त होगी। इसी प्रकार ऋण नौ बटे बारह के अंश और हर दोनों को चार से गुणा करने पर परिमेय संख्या ऋण छत्तीस बटे अड़तालीस प्राप्त होगी। अब चूँकि हर बराबर है, इसलिए हम इनका योग कर सकते हैं। इनके योग का परिणाम आएगा ऋण पचहत्तर बटे अड़तालीस। मानक रूप यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में व्यक्त करने के लिए हम देखते हैं कि 75 और 48 का मौसो यानी एचसीएफ है तीन, इसलिए हम अंश और हर दोनों को तीन से विभाजित करेंगे। विभाजन का परिणाम आएगा ऋण पच्चीस बटे सोलह। यह दिए सवाल का जवाब है। अगला उदाहरण, मान लीजिए तापमान में हुई वृद्धि को धन चिन्ह से और गिरावट को ऋण चिन्ह से निरूपित किया जाता है। इस आधार पर निम्नलिखित सवाल का हल ज्ञात कीजिए। राहुल के कमरे का तापमान 26 और एक बटे दो डिग्री सेल्सियस था। अगर कमरे के तापमान में तीन और एक बटे सात डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होती है तो वृद्धि के बाद कमरे का तापमान क्या होगा? उदाहरण से पता चलता है कि प्रारंभिक तापमान बराबर 26 और एक बटे दो डिग्री सेल्सियस है, इसलिए यहाँ हम कह सकते हैं कि तापमान में तीन और एक बटे सात डिग्री सेल्सियस से वृद्धि हुई है। इस तरह से परिवर्तन के बाद का तापमान पता करने के लिए हमें प्रारंभिक तापमान में वृद्धि को जोड़ना होगा। तो चलिए 26 और एक बटे दो धन तीन और एक बटे सात का परिणाम ज्ञात करें। पहले हम परिमेय संख्याओं को अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर लेंगे। 26 और एक बटे दो को हम तिरपन बटे दो और तीन और एक बटे सात को बाईस बटे सात के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। अब हम इनका योग करेंगे। पहले हम लस के उपयोग से इनके हर बराबर करेंगे। दो और सात का लस है चौदह, इसलिए तिरपन बटे दो के अंश और हर दोनों को सात से गुणा करेंगे, जिससे हमें इसकी तुल्य परिमेय संख्या तीन सौ इकहत्तर बटे चौदह प्राप्त होगी। इसी तरह हम बाईस बटे सात के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करेंगे तो हमें इसकी तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी चवालीस बटे चौदह। फिर हम इनका योग करेंगे। इसके लिए हम हर वैसा का वैसा रखेंगे और अंशों को जोड़ेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा चार सौ पंद्रह बटे चौदह। इसे ही हम उनतीस और नौ बटे चौदह के रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं।
इसे ही हम एक और आकर्षक विधि से हल कर सकते हैं। हम 26 और एक बटे दो में 26 पूर्ण है और एक बटे दो पूर्ण नहीं है, इसलिए इसे हम 26 धन एक बटे दो के रूप में लिख सकते हैं। इसी तरह तीन और एक बटे सात को तीन धन एक बटे सात के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि 26 और एक बटे दो धन तीन और एक बटे सात बराबर छब्बीस धन एक बटे दो धन तीन धन एक बटे सात। इसे ही हम छब्बीस धन तीन धन एक बटे दो धन एक बटे सात लिख सकते हैं, जो कि बराबर है उनतीस धन एक बटे दो धन एक बटे सात के। अब हम एक बटे दो धन एक बटे सात को जोड़ेंगे, यह हम इस प्रकार करेंगे। अब हम उनतीस और नौ बटे चौदह को साथ रख देंगे, जिससे हमें उनतीस और नौ बटे चौदह यह परिणाम प्राप्त होगा। है ना यह मजेदार विधि? आज हमने देखे परिमेय संख्याओं के योग के उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ। आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के योग के उदाहरण। ज्ञात कीजिए ऋण तेरह बटे सोलह धन ऋण नौ बटे बारह। इस उदाहरण में हमें दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का योग ज्ञात करना है। यहाँ हम देखते हैं कि दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान नहीं है, इसलिए आइए इसे बराबर करें। यहाँ 16 और 12 का लस है 48, इसलिए हम दोनों परिमेय संख्याओं का हर 48 करेंगे। अगर हम ऋण तेरह बटे सोलह के अंश और हर दोनों को तीन से गुणा करें तो हमें परिमेय संख्या ऋण उनतालीस बटे अड़तालीस प्राप्त होगी। इसी प्रकार ऋण नौ बटे बारह के अंश और हर दोनों को चार से गुणा करने पर परिमेय संख्या ऋण छत्तीस बटे अड़तालीस प्राप्त होगी। अब चूँकि हर बराबर है, इसलिए हम इनका योग कर सकते हैं। इनके योग का परिणाम आएगा ऋण पचहत्तर बटे अड़तालीस। मानक रूप यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में व्यक्त करने के लिए हम देखते हैं कि 75 और 48 का मौसम यानी एचसीएफ है तीन, इसलिए हम अंश और हर दोनों को तीन से विभाजित करेंगे। विभाजन का परिणाम आएगा ऋण पच्चीस बटे सोलह। यह दिए सवाल का जवाब है। अगला उदाहरण, मान लीजिए तापमान में हुई वृद्धि को धन चिन्ह से और गिरावट को ऋण चिन्ह से निरूपित किया जाता है। इस आधार पर निम्नलिखित सवाल का हल ज्ञात कीजिए। राहुल के कमरे का तापमान 26 और एक बटे दो डिग्री सेल्सियस था। अगर कमरे के तापमान में तीन और एक बटे सात डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होती है तो वृद्धि के बाद कमरे का तापमान क्या होगा? उदाहरण से पता चलता है कि प्रारंभिक तापमान बराबर 26 और एक बटे दो डिग्री सेल्सियस है, इसलिए यहाँ हम कह सकते हैं कि तापमान में तीन और एक बटे सात डिग्री सेल्सियस से वृद्धि हुई है। इस तरह से परिवर्तन के बाद का तापमान पता करने के लिए हमें प्रारंभिक तापमान में वृद्धि को जोड़ना होगा। तो चलिए 26 और एक बटे दो धन तीन और एक बटे सात का परिणाम ज्ञात करें। पहले हम परिमेय संख्याओं को अंश बटे हर के रूप में व्यक्त कर लेंगे। 26 और एक बटे दो को हम तिरपन बटे दो और तीन और एक बटे सात को बाईस बटे सात के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। अब हम इनका योग करेंगे। पहले हम लस के उपयोग से इनके हर बराबर करेंगे। दो और सात का लस है चौदह, इसलिए तिरपन बटे दो के अंश और हर दोनों को सात से गुणा करेंगे, जिससे हमें इसकी तुल्य परिमेय संख्या तीन सौ इकहत्तर बटे चौदह प्राप्त होगी। इसी तरह हम बाईस बटे सात के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करेंगे तो हमें इसकी तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी चवालीस बटे चौदह। फिर हम इनका योग करेंगे। इसके लिए हम हर वैसा का वैसा रखेंगे और अंशों को जोड़ेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा 415 बटे चौदह। इसे ही हम उनतीस और नौ बटे चौदह के रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं। इसे ही हम एक और आकर्षक विधि से हल कर सकते हैं। हम 26 और एक बटे दो में 26 पूर्ण है और एक बटे दो पूर्ण नहीं है, इसलिए इसे हम 26 धन एक बटे दो के रूप में लिख सकते हैं। इसी तरह तीन और एक बटे सात को तीन धन एक बटे सात के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि 26 और एक बटे दो धन तीन और एक बटे सात बराबर छब्बीस धन एक बटे दो धन तीन धन एक बटे सात। इसे ही हम छब्बीस धन तीन धन एक बटे दो धन एक बटे सात लिख सकते हैं, जो कि बराबर है उनतीस धन एक बटे दो धन एक बटे सात के। अब हम एक बटे दो धन एक बटे सात को जोड़ेंगे, यह हम इस प्रकार करेंगे। अब हम उनतीस और नौ बटे चौदह को साथ रख देंगे, जिससे हमें उनतीस और नौ बटे चौदह यह परिणाम प्राप्त होगा। है ना यह मजेदार विधि? आज हमने देखे परिमेय संख्याओं के योग के उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ। आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के योग से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, अध्यापक ने बच्चों से सात बटे आठ का योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स पूछा। इस पर तारा ने जवाब दिया आठ बटे सात, समीर ने जवाब दिया शून्य और श्रेया ने जवाब दिया ऋण सात बटे आठ। क्या आप बता सकते हैं कि इनमें से कौन सही है? कुछ बच्चों को योज्य प्रतिलोम की सही समझ नहीं होती। वे समझते हैं कि किसी परिमेय संख्या यानी रैशनल नंबर का योज्य प्रतिलोम उस संख्या के अंश और हर को एक दूसरे से बदलकर प्राप्त किया जाता है। जैसे तारा ने सात बटे आठ का योज्य प्रतिलोम आठ बटे सात बताया है, लेकिन यह एक गलत समझ है, इसलिए तारा का जवाब गलत है, यानी ऑप्शन एक गलत जवाब है।
इसी तरह कुछ बच्चे योज्य प्रतिलोम की व्याख्या रट कर याद कर लेते हैं, वे इसका अर्थ नहीं समझ पाते। व्याख्या में शून्य का प्रयोग होने के कारण अक्सर बच्चे यह समझते हैं कि किसी भी संख्या का शून्य एक योज्य प्रतिलोम है, लेकिन यह भी सही समझ नहीं है, इसलिए ऑप्शन दो भी गलत जवाब है। ध्यान रहे, अगर किन्हीं दो परिमेय संख्याओं का योग शून्य हो तो वे एक दूसरे की योज्य प्रतिलोम कहलाती है। या हम यह भी कह सकते हैं कि अगर दो परिमेय संख्याएँ शून्य से विपरीत दिशाओं में समान दूरी पर हो तो वे एक दूसरे की योज्य प्रतिलोम होती है। चूँकि सात बटे आठ में ऋण सात बटे आठ जोड़ने पर हमें शून्य प्राप्त होता है, इसलिए सात बटे आठ का योज्य प्रतिलोम है ऋण सात बटे आठ, इसलिए ऑप्शन तीन सही जवाब है। मिथ्या धारणा तो ज्ञात कीजिए ऋण तीन बटे पाँच धन ऋण एक बटे पाँच। कुछ बच्चे परिमेय संख्याओं का योग करते समय साधारण गलतियाँ करते हैं, जैसे कुछ बच्चे चिन्हों को नजरअंदाज कर देते हैं और योग प्राप्त करते हैं चार बटे पाँच। इसी तरह उन्हें यह भी मिथ्या धारणा होती है कि ऋण ऋण धन होता है, यानी कि दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का योग धनात्मक आएगा। यह भी एक कारण है कि वे ऑप्शन एक यह गलत जवाब देते हैं। यहाँ सही समझ यह है कि योग करते समय संख्याओं के चिन्हों का ध्यान रखना आवश्यक है। ध्यान रहे, दो धनात्मक परिमेय संख्याओं का योग धनात्मक आता है, दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का योग ऋणात्मक आता है। अगर एक धनात्मक और एक ऋणात्मक परिमेय संख्या हो तो योग उस परिमेय संख्या का चिन्ह लेता है जिसका चिन्ह के बिना मान बड़ा है। यहाँ दोनों ऋणात्मक परिमेय संख्याएँ हैं, इसलिए योग ऋणात्मक आएगा। इसलिए यहाँ योग ऋण चार बटे पाँच प्राप्त होगा, यानी कि ऑप्शन दूसरा सही जवाब है। कुछ बच्चे योग करते समय अंशों को जोड़कर परिणाम का अंश ऋण तीन धन ऋण एक बराबर ऋण चार प्राप्त करते हैं। इसी तरह हरों को जोड़कर परिणाम का हर पाँच धन पाँच बराबर दस प्राप्त करते हैं। इस तरह से उन्हें परिणाम प्राप्त होता है ऋण चार बटे दस। यह भी एक गलत समझ है, जिससे ऑप्शन तीन यह गलत जवाब दिया जाता है। यह मिथ्या धारणा भाग और पूर्ण की सही समझ न होने के कारण उत्पन्न होती है। चलिए इसे दूर करें। यहाँ देखिए, यहाँ एक बटे चार है और दो बटे चार है। अगर हम इन्हें एक साथ रखेंगे तो हमें तीन बटे चार प्राप्त होंगे, न कि तीन बटे आठ। तो अब आपकी परिमेय संख्याओं से संबंधित मिथ्या धारणाएँ दूर हुई होंगी। आज हमने देखी परिमेय संख्याओं के योग से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ। आज हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं का व्यवकलन।
कई स्थितियों में हमें परिमेय संख्याओं का व्यवकलन करना आवश्यक हो जाता है। जैसे मान लीजिए आपने तीन बटे चार मीटर लंबी लकड़ी की पट्टी लाई और इसका प्रयोग फ़ोटो की एक फ्रेम बनाने के लिए किया। फ्रेम बनाने के बाद आपने देखा कि अभी भी एक बटे चार मीटर पट्टी शेष है। अब अगर आपको पता करना होगा कि फ़ोटो की फ्रेम बनाने के लिए कितनी पट्टी लगी तो यह आप कैसे पता करेंगे? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। आपको तीन बटे चार मीटर में से एक बटे चार मीटर को घटाना होगा, यानी कि यहाँ आपको दो परिमेय संख्याओं का व्यवकलन करना होगा। तो चलिए जानते हैं यह व्यवकलन हम कैसे करेंगे। आइए तीन बटे चार ऋण एक बटे चार का परिणाम ज्ञात करें। परिणाम ज्ञात करने के लिए हम व्यवकलन की संक्रिया को योग की संक्रिया में परिवर्तित करते हैं। इसके लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं, फिर व्यवकलन का चिन्ह बदलकर योग का चिन्ह लिखते हैं और फिर दूसरी संख्या का योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स लिखते हैं। किसी संख्या का योज्य प्रतिलोम वह संख्या होती है जिसके साथ उसे जोड़ने पर परिणाम शून्य आता है। इस तरह से यहाँ एक बटे चार का योज्य प्रतिलोम है ऋण एक बटे चार। इस प्रकार हमने तीन बटे चार ऋण एक बटे चार को तीन बटे चार धन ऋण एक बटे चार में परिवर्तित कर लिया है। इसके बाद हम परिमेय संख्याओं का हर बराबर कर लेते हैं। चूँकि यहाँ हर पहले से बराबर है, इसलिए हम आगे हल कर सकते हैं। इसे हम संख्या रेखा पर हल कर सकते हैं और संख्या रेखा के बिना भी हल कर सकते हैं। चलिए इसका परिणाम संख्या रेखा पर ज्ञात करें। इसके लिए पहले हम एक संख्या रेखा बनाएँगे और उस पर पूर्णांक अंकित करेंगे। यहाँ प्रत्येक इकाई दूरी दर्शाती है एक मीटर। अब यहाँ हम देखते हैं कि दोनों परिमेय संख्याओं का हर चार है। हर से हमें पता चलता है कि प्रत्येक पूर्ण या प्रत्येक इकाई के चार बराबर भाग करने हैं। इसलिए हम संख्या रेखा की प्रत्येक इकाई दूरी के चार बराबर भाग करेंगे। इन्हें शून्य के दाईं ओर एक बटे चार, दो बटे चार, तीन बटे चार इस प्रकार नाम देंगे और बाईं ओर ऋण एक बटे चार, ऋण दो बटे चार, ऋण तीन बटे चार इस प्रकार नाम देंगे। अब हम देखते हैं कि पहली संख्या तीन बटे चार है, इसलिए हम संख्या रेखा पर तीन बटे चार का स्थान ज्ञात करते हैं। फिर हम देखते हैं कि यहाँ दूसरी संख्या ऋण एक बटे चार है, जो एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है, इसलिए हम तीन बटे चार के बाईं ओर दूसरी संख्या के अंश जितने कदम चलते हैं। यहाँ अंश एक है, इसलिए हम एक कदम चलेंगे। चूँकि एक कदम इकाई का चौथा भाग है, इसलिए एक कदम मतलब एक बटे चार मीटर दूरी। इसलिए हम यह भी कह सकते हैं कि तीन बटे चार के बाईं ओर हम एक बटे चार इकाई दूरी चलते हैं। इसी के साथ हम पहुँच जाते हैं संख्या दो बटे चार पर, जो कि तीन बटे चार धन ऋण एक बटे चार का परिणाम है, यानी कि तीन बटे चार ऋण एक बटे चार का परिणाम है। व्यवकलन का परिणाम संख्या रेखा के बिना भी प्राप्त किया जा सकता है।
यहाँ भी ज़रूरी है कि हम व्यवकलन की संक्रिया को योग की संक्रिया में परिवर्तित करें। फिर हम देखते हैं कि हर बराबर है, इसलिए हम हर वैसा का वैसा रखते हैं और अंशों को जोड़ते हैं। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा दो बटे चार। इसे हम मानक रूप में यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हैं एक बटे दो। अब चलिए इसे एक और उदाहरण से समझें। मान लीजिए हमें बयालीस बटे आठ ऋण ऋण सत्रह बटे छह का परिणाम ज्ञात करना है तो चलिए इस व्यवकलन का परिणाम ज्ञात करें। सबसे पहले हम व्यवकलन की संक्रिया को योग की संक्रिया में परिवर्तित करेंगे। इसके लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा लिखेंगे, फिर व्यवकलन का चिन्ह बदलकर योग का चिन्ह लिखेंगे और फिर दूसरी संख्या का योज्य प्रतिलोम लिखेंगे। यहाँ ऋण सत्रह बटे छह का योज्य प्रतिलोम है सत्रह बटे छह, इसलिए हम संक्रिया में दूसरे स्थान पर सत्रह बटे छह लिखेंगे, यानी कि ऋण बयालीस बटे आठ ऋण ऋण सत्रह बटे छह बराबर ऋण बयालीस बटे आठ धन सत्रह बटे छह। अब हम देखते हैं कि इन दोनों परिमेय संख्याओं का हर बराबर नहीं है। हर बराबर करने के लिए हम लस का उपयोग करेंगे। यहाँ आठ और छह का लस है चौबीस, इसलिए हम दोनों परिमेय संख्याओं का लस चौबीस करेंगे। इसके लिए हम ऋण बयालीस बटे आठ के अंश और हर दोनों को तीन से और सत्रह बटे छह के अंश और हर दोनों को चार से गुणा करेंगे। इससे संक्रिया बन जाएगी ऋण एक सौ छब्बीस बटे चौबीस धन अड़सठ बटे चौबीस। हर समान होने पर हम अंशों का योग करते हैं और हर वैसा का वैसा रखते हैं। अंशों का योग है ऋण 126 धन अड़सठ बराबर ऋण अट्ठावन। इसलिए हमें परिणाम प्राप्त होगा ऋण अट्ठावन बटे चौबीस। इसे ही हम मानक रूप में ऋण उनतीस बटे बारह के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो आज हमने सीखा परिमेय संख्याओं का व्यवकलन। अगले वीडियो में इसके कुछ उदाहरण देखेंगे। आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के व्यवकलन से संबंधित कुछ उदाहरण। सुरेश ने साढ़े पाँच मीटर लंबाई का कपड़ा खरीदा। उसमें से उसने सवा दो मीटर लंबाई का कपड़ा अपने भाई को दिया। ज्ञात कीजिए शेष कपड़े की लंबाई क्या होगी। खरीदे हुए कपड़े की कुल लंबाई साढ़े पाँच मीटर है। उसमें से सुरेश ने सवा दो मीटर लंबाई का कपड़ा अपने भाई को दिया। इसका मतलब साढ़े पाँच मीटर कपड़े में से सवा दो मीटर कपड़ा निकाला गया। इसलिए शेष कपड़े की लंबाई साढ़े पाँच मीटर से सवा दो मीटर का व्यवकलन कर पता की जा सकती है। व्यवकलन करने के लिए हम दोनों परिमेय संख्याओं को अंश बटा हर के रूप में लिखते हैं। जैसे साढ़े पाँच को अंश बटा हर के रूप में लिखने के लिए हम पाँच गुणा दो धन एक करते हैं और अंश ग्यारह प्राप्त कर लेते हैं। इसी के साथ हर को वैसा का वैसा रखकर हम पाँच और एक बटे दो को ग्यारह बटे दो के रूप में निरूपित करते हैं। क्या आप बता पाएँगे सवा दो को हम अंश बटा हर के रूप में किस प्रकार व्यक्त करेंगे? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही, इसे हम नौ बटे चार लिखेंगे। अब हम दोनों संख्याओं का व्यवकलन करेंगे। अब हम व्यवकलन की संक्रिया को योग की संक्रिया में परिवर्तित कर लेंगे। इसके लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा लिखेंगे, फिर व्यवकलन का चिन्ह बदलकर योग का चिन्ह लिखेंगे और फिर दूसरी संख्या नौ बटे चार का योज्य प्रतिलोम लिखेंगे, यानी कि ऋण नौ बटे चार लिखेंगे। अब चलिए इसका परिणाम ज्ञात करें। यहाँ दोनों परिमेय संख्याओं का हर बराबर नहीं है, इसलिए पहले हमें इनका हर बराबर करना होगा। हर बराबर करने के लिए हम दोनों परिमेय संख्याओं के हरों का लस प्राप्त करेंगे। यहाँ ग्यारह बटे दो के हर दो और ऋण नौ बटे चार के हर चार का लस है चार। ऋण नौ बटे चार का हर पहले से चार है, इसलिए हम इसमें कोई बदलाव नहीं करेंगे। लेकिन ग्यारह बटे दो का हर चार नहीं है। हर चार करने के लिए हम ग्यारह बटे दो के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करेंगे। इससे हमें परिमेय संख्या प्राप्त होगी बाईस बटे चार। अब दोनों परिमेय संख्याओं का हर बराबर है, इसलिए हम अंशों को जोड़ेंगे और हर को वैसा का वैसा रखेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा तेरह बटे चार। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सुरेश के पास तेरह बटे चार मीटर यानी कि सवा तीन मीटर लंबाई का कपड़ा शेष है। अगला उदाहरण ज्ञात कीजिए ऋण तेरह बटे सोलह ऋण अठारह बटे इक्कीस। चलिए पहले व्यवकलन की संक्रिया को योग की संक्रिया में परिवर्तित करें। इसके लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखेंगे, फिर व्यवकलन का चिन्ह बदलकर योग का चिन्ह लिखेंगे और फिर दूसरी संख्या का योज्य प्रतिलोम लिखेंगे। इसे हल करने के लिए आइए इनका हर बराबर कर ले। हर बराबर करने के लिए हम दोनों परिमेय संख्याओं के हरों का लस प्राप्त करेंगे। यहाँ ऋण तेरह बटे सोलह के हर सोलह और ऋण अठारह बटे इक्कीस के हर इक्कीस का लस है तीन सौ छत्तीस। ऋण तेरह बटे सोलह का हर तीन सौ छत्तीस करने के लिए हम इसके अंश और हर दोनों को इक्कीस से गुणा करेंगे और ऋण अठारह बटे इक्कीस का हर तीन सौ छत्तीस करने के लिए हम इसके अंश और हर दोनों को सोलह से गुणा करेंगे। इससे ऋण तेरह बटे सोलह की तुल्य परिमेय संख्या यानी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर प्राप्त होगा ऋण दो सौ तिहत्तर बटे तीन सौ छत्तीस और ऋण अठारह बटे इक्कीस की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण दो सौ अट्ठासी बटे तीन सौ छत्तीस। अब हम इन दोनों को जोड़ेंगे। चूँकि हर बराबर है, इसलिए हम अंशों को जोड़ेंगे और हर वैसा का वैसा रखेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा ऋण पाँच सौ इकसठ बटे तीन सौ छत्तीस। यहाँ अंश और हर का मस तीन है, इसलिए हम दोनों को तीन से विभाजित कर मानक रूप यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में व्यक्त करेंगे, जो कि ऋण एक सौ सतासी बटे एक सौ बारह है। प्रयास कीजिए। यहाँ एक जादू वर्ग दिया है, जिसमें प्रत्येक पंक्ति का योग तीन बटे चार है। ज्ञात कीजिए ए, बी और सी कौन सी परिमेय संख्याओं को निरूपित करते हैं। आज हमने देखे परिमेय संख्याओं के व्यवकलन के उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे। आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के व्यवकलन से जुड़ी मिथ्या धारणा और कुछ साधारण गलतियाँ।
मिथ्या धारणा एक, मान लीजिए तापमान में वृद्धि धनात्मक परिमेय संख्या यानी पॉजिटिव रैशनल नंबर से और गिरावट ऋणात्मक परिमेय संख्या यानी निगेटिव रैशनल नंबर से निरूपित की जाती है। इसके उपयोग से निम्नलिखित सवाल को हल कीजिए। एक पहाड़ी स्थान पर एक दिन तापमान उनसठ बटे तीन डिग्री सेल्सियस था, लेकिन वातावरण में अचानक आए परिवर्तन के कारण तापमान में ऋण दो बटे तीन डिग्री सेल्सियस से बदलाव होता है। तो बदलाव के बाद तापमान क्या होगा? परिमेय संख्याओं के संदर्भ में बच्चों को अक्सर सवाल समझने में कठिनाई होती है। जैसे इस सवाल को हल करने के लिए बच्चे यह तय नहीं कर पाते कि उन्हें उनसठ बटे तीन और ऋण दो बटे तीन का योग करना है या व्यवकलन। जवाब प्राप्त करने के लिए कुछ बच्चे इन दोनों परिमेय संख्याओं का व्यवकलन करते हैं और परिणाम प्राप्त करते हैं इकसठ बटे तीन डिग्री सेल्सियस, जो कि एक गलत जवाब है। चलिए सही जवाब प्राप्त करें। यहाँ बदलाव ऋणात्मक परिमेय संख्या में दिया गया है। क्या बता सकते हैं इसका क्या अर्थ है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। ऋण चिन्ह से हमें पता चलता है कि तापमान में गिरावट हो रही है। अगर तापमान में गिरावट हो रही है तो जवाब इकसठ बटे तीन नहीं आ सकता, क्योंकि यह उनसठ बटे तीन डिग्री सेल्सियस से ज्यादा है। सही समझ यह है कि बदलाव प्राप्त करने के लिए अंतिम स्थिति से प्रारंभिक स्थिति का व्यवकलन किया जाता है। जैसे यहाँ तापमान में बदलाव बराबर अंतिम तापमान ऋण प्रारंभिक तापमान, इसे ही हम लिख सकते हैं अंतिम तापमान बराबर तापमान में बदलाव धन प्रारंभिक तापमान। तो इसका अर्थ है यहाँ हमें दोनों परिमेय संख्याओं को जोड़ना होगा। उनसठ बटे तीन धन ऋण दो बटे तीन बराबर सत्तावन बटे तीन बराबर उन्नीस डिग्री सेल्सियस, यानी कि सही जवाब है ऑप्शन दूसरा। अब चलिए जानते हैं कुछ साधारण गलतियाँ। अगर बच्चों को पूछा जाए कि ऋण पाँच बटे छह ऋण चार बटे छह का परिणाम क्या होगा, तो कुछ बच्चे इस सवाल को देखते ही यह सोचने लगते हैं कि उदाहरण में व्यवकलन की संक्रिया दी है, इसका परिणाम ज्ञात करने के लिए वे पहली संख्या का चिन्ह नजरअंदाज करते हैं और पाँच बटे छह से चार बटे छह का व्यवकलन करते हैं, जिससे उन्हें गलत परिणाम प्राप्त होता है एक बटे छह। संक्रिया से संबंधित ऐसी उलझन को दूर करने के लिए हमें संक्रिया को दूसरी संख्या का योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स लेकर योग की संक्रिया में व्यक्त करते हैं। ऋण पाँच बटे छह धन ऋण चार बटे छह। अब यहाँ हम देखते हैं कि दोनों संख्याओं का चिन्ह समान है। जब योग की संक्रिया में दोनों संख्याओं का चिन्ह समान होता है तब हम इन संख्याओं को जोड़ते हैं, इसलिए यहाँ इन संख्याओं को जोड़कर हम सही परिणाम प्राप्त कर लेंगे ऋण नौ बटे छह।
ऋण पाँच बटे छह, ऋण चार बटे छह का परिणाम ज्ञात करते समय कुछ बच्चे यह भी सोचते हैं कि दोनों ऋणात्मक संख्याएँ हैं, इसलिए इनका जवाब धनात्मक आएगा। इसलिए वे परिणाम नौ बटे छह प्राप्त करते हैं, जबकि सही परिणाम है ऋण नौ बटे छह। इस मिथ्या धारणा का कारण यह है कि वे ऋण ऋण धन होता है, यह याद कर लेते हैं और सभी संक्रियाओं के लिए इसका प्रयोग करते हैं, जबकि यह समझ सिर्फ़ गुणन और विभाजन की संक्रियाओं के लिए सही है, योग या व्यवकलन के लिए नहीं। इसे हम गुणन और विभाजन के वीडियो में और अच्छे से जानेंगे। अगर बच्चों को पूछा जाए कि एक धनात्मक परिमेय संख्या से ऋणात्मक परिमेय संख्या को घटाया जाए तो परिणाम दोनों संख्याओं से बड़ा होगा या छोटा? तो बच्चे जवाब देते हैं, परिणाम छोटा होगा। इस जवाब के पीछे उनकी मिथ्या धारणा होती है कि व्यवकलन से हमेशा छोटी संख्या प्राप्त होती है। जैसे हमारा सवाल है कि नौ बटे आठ ऋण ऋण पाँच बटे आठ का परिणाम ज्ञात करें। इसके लिए हम इसे नौ बटे आठ धन पाँच बटे आठ के रूप में लिख सकते हैं। अब अगर इसे हम हल करेंगे तो हमें जवाब प्राप्त होगा चौदह बटे आठ, जो कि दोनों परिमेय संख्याओं से बड़ी संख्या है। इसलिए ध्यान रहे, धनात्मक संख्या से ऋणात्मक संख्या को घटाने पर परिणाम बड़ी संख्या प्राप्त होती है। तो अब आपकी कई मिथ्या धारणाएँ दूर हुई होगी। इस प्रकार आज हमने देखी परिमेय संख्याओं के व्यवकलन से जुड़ी मिथ्या धारणा और कुछ साधारण गलतियाँ।